18 महीने के बकाया DA arrear पर वित्त मंत्री का बयान। एक करोड़ से ज़्यादा केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशनरों के लिए बड़ी खबर है। महँगाई भत्ता वृद्धि से पहले 18 महीने के DA arrear पर ताज़ा अपडेट सामने आया है। केंद्र सरकार ने कोरोना काल, कोविड 19 महामारी के समय रोके गए 18 महीने के महँगाई भत्ते के arrear को देने से इंकार कर दिया है। वित्त राज्य मंत्री पंकज चौधरी ने मंगलवार को राज्यसभा में साफ़ कर दिया है कि जो 18 महीने का दा डीआर रोका गया था, उसका arrear नहीं मिलेगा। सांसदों ने उठाया DA arrear का मुद्दा। दरअसल, केंद्रीय कर्मचारियों का जुलाई 2020 से जनवरी 2021 तक का DA का arrear बकाया है। चूँकि चार साल पहले कोरोना काल में केंद्र सरकार ने 48 लाख केंद्रीय कर्मचारियों व चौंसठ लाख पेंशन भोगियों के दा डीआर पर रोक लगा दी गई थी और कर्मचारियों का उक्त भुगतान रोककर चौंतीस हज़ार चार सौ दो दशमलव तीन दो करोड़ रुपए बचा लिए थे। इसके लिए कर्मचारी संघ लंबे समय से मांग कर रहे हैं। मंगलवार को राज्यसभा सदस्य जावेद अली खान और रामजी लाल शर्मा ने भी DA arrear को लेकर सरकार से सवाल पूछा था कि क्या सरकार कर्मचारियों को कोरोना काल के समय रोके गए DA, डीआर के arrear का भुगतान करने के लिए काम कर रही है या नहीं। भुगतान न जारी करने का कारण बताएँ। अब तक कर्मचारी संगठनों के कितने प्रतिवेदन मिले हैं, उन पर क्या कार्यवाही की है? वित्त मंत्री ने दिया ये जवाब। DA arrear के सवालों पर जवाब देते हुए वित्त राज्य मंत्री पंकज चौधरी ने कहा कि कोरोना काल में अर्थव्यवस्था की हालत ठीक नहीं होने के चलते दा डीआर रोका गया था। उस समय सरकार पर वित्तीय दबाव था। एनसीजेसीएन सहित कई कर्मचारी संगठनों से इस बारे में प्रतिवेदन मिले हैं, लेकिन फ़िलहाल उन भत्तों का arrear देना संभव नहीं है। मौजूदा परिस्थितियों में DA के arrear को जारी करना व्यावहारिक नहीं है। आसान शब्दों में कहे तो केंद्र सरकार कर्मचारियों को चौंतीस हज़ार करोड़ से अधिक की दा डीआर राशि का भुगतान नहीं करेगी। कर्मचारी कई बार लिख चुके हैं सरकार को पत्र। जुलाई 2020 से जनवरी 2021 तक बकाये DA arrear को लेकर कर्मचारी संघ कई बार पीएम मोदी और सरकार को पत्र लिख चुके हैं। हाल ही में बजट पेश होने से पहले राष्ट्रीय परिषद, जेसीएम, कर्मचारी पक्ष के प्रतिनिधियों सहित विभिन्न कर्मचारी संगठनों ने डीओपीटी के सचिव पी ने पीएम को 18 माह के DA का arrear को देने के लिए पत्र लिखा था। केंद्रीय कर्मचारियों के लिए संयुक्त सलाहकार तंत्र, राष्ट्रीय परिषद, कर्मचारी पक्ष के सचिव शिव गोपाल मिश्रा ने भी केंद्र सरकार को arrear जारी करने का प्रस्ताव वाला एक पत्र भेजा। इससे पहले भारतीय प्रतिरक्षा मजदूर संघ ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एक पत्र भी लिखा था। कर्मचारी संघ को उम्मीद थी कि मोदी सरकार तीन दशमलव शून्य बजट के दौरान कोई ऐलान कर सकती है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और अब संसद में भी सरकार ने arrear देने से इंकार कर दिया है।